मेरी वर्दी पे मेडल बहुत लगे, पर दाग सिर्फ एक। पता नहीं कौन है, कहाँ है, सिर्फ उसका नाम पता है, डेविल।
कब होगी Kick 2 रिलीज? आखिर क्यों दर्जनों फ्लॉप देने के बाद भी jacqueline को लगातार मिल रही हैं बड़ी फिल्में? क्या Kick 2 में देखने को मिलेगा पहली फिल्म का ये पुराना किरदार? स्वागत है आपका BOLLYGRAD Studioz में। salman khan की फिल्म Kick के ब्लॉकबस्टर बनने के बाद से ही इस फिल्म के sequel का इंतजार फैंस को है। इसके बारे में बीते काफी समय से लगातार खबरें सामने भी आती रहती हैं। एक समय तो यहाँ तक खबर सामने आई थी कि इस फिल्म को लेकर कोई खास तैयारी नहीं चल रही है और यह फिल्म फिलहाल ठंडे बस्ते में है। लेकिन कोरोना वायरस लॉकडाउन के बीच लग रहा है कि निर्माता निर्देशक को अपनी फिल्म की कहानी मिल गई है और खुशी की बात यह है कि फिल्म का काफ़ी काम पूरा भी हो चुका है। तो आज हम आपको अपनी इस video में बताएंगे कि फिल्म में हमें कौन-कौन से किरदार देखने को मिलेंगे, फिल्म की कहानी क्या हो सकती है और क्यों फिल्म में jacqueline का होना लोगों के लिए आश्चर्यजनक लग रहा है। इसलिए video को अंत तक देखें और अगर आपको हमारी video पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साल 2014 में आई फिल्म Kick को प्रशंसकों का काफ़ी प्यार मिला था। यह सेम नेम की तेलुगु फिल्म की हिंदी रीमेक है। इसके निर्माता और निर्देशक दोनों Sajid Nadiadwala ही हैं। इस एक्शन ड्रामा फिल्म से ही Sajid Nadiadwala ने बतौर डायरेक्टर डेब्यू किया था। फिल्म में salman khan के अलावा jacqueline Fernandez, Randeep Hooda और नवाजुद्दीन सिद्दीकी जैसे कई किरदार हैं। ये कहानी देवीलाल सिंह नामक एक युवा की जिंदगी पर आधारित है, जिसे वही करना पसंद है जिससे उसे खुशी मिले। फिर कुछ कारणों से उसे डेविल नाम का चोर बनना पड़ता है, जिसे पुलिस मिलकर खोजने की कोशिश करती है। फिल्म की कमाई बहुत अच्छी हुई थी। यह salman khan के 100 करोड़ क्लब के फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो गई थी। यही कारण है कि फैंस को इसके दूसरे पार्ट की बहुत बेसब्री से इंतजार था। 6 साल हो गए लेकिन Kick 2 नहीं आई, पर आखिरकार खबर आ रही है कि यह फिल्म इस वर्ष दिसंबर में रिलीज हो सकती है। फिल्म की कहानी की बात करें तो सलमान इस फिल्म में देवीलाल सिंह की भूमिका को दोबारा निभाएंगे। एक सूत्र ने बताया कि सलमान का किरदार बहुत लेयर वाला है। इस किरदार में एकदम अलग एनर्जी है और ये किरदार कब क्या कर जाए कोई नहीं जानता।
साजिद Kick 2 में भी इस किरदार को एक्सप्लोर करेंगे। इस बार भी डेविल को लोगों की मदद करने के लिए खतरनाक विलेंस का सामना करना पड़ेगा, लेकिन इस बार एक्शन और थ्रिल दोनों ही दुगना होने वाला है। हो सकता है कि इस बार हमें फिल्म में विलन के किरदार में प्रकाश राज देखने को मिले। बता दें कि प्रकाश राज ने अपनी पहली फिल्म वांटेड करी थी। प्रकाश राज को बॉलीवुड के सबसे खल, चहीते खलनायकों में गिना जाता है, क्योंकि वे खौफ के साथ ह्यूमर का काफ़ी अच्छा मिश्रण पेश करते हैं। हालांकि अभी तक इस संबंध में कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। वहीं सलमान के साथ उनकी लेडी लव के किरदार में फिर से हमें jacqueline फर्नांडिस देखने को मिलेंगी। इसका खुलासा पिछले साल उनके जन्मदिन पर हुआ था। साजिद की पत्नी वृद्धा नाडियाडवाला ने ट्विटर पर इसकी जानकारी को शेयर करते हुए लिखा, ये रहा तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट जो हमेशा याद रहेगा। jacqueline, हमें ये ऐलान कर रहे हैं कि साजिद नाडियाडवाला ने सुबह चार बजे Kick 2 की स्क्रिप्ट को लॉक कर दिया है और इसमें तुम्हारे रोल की घोषणा भी हुई है। रणदीप हुड्डा फिल्म में रहेंगे या नहीं, इसकी कोई घोषणा अभी तक नहीं हुई है। इस संदर्भ में बता दें कि jacqueline को पर्दे की सक्षम हीरोइनों में से नहीं माना जाता है, क्योंकि उनकी अधिकतर फिल्में फ्लॉप गई हैं और जितनी हिट होती हैं उनमें किसी न किसी बड़े स्टार ने उनकी डूबती नैया को बचाया है। मर्डर 2 से प्रचलित हुई ये अभिनेत्री Aladdin, Housefull series, Roy, Kick आदि कई फिल्मों में इन्होंने काम किया है। इसके अलावा हमें इनकी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी कुछ फिल्में देखने को मिली है, लेकिन अपनी किसी भी फिल्म में वह अपनी एक्टिंग से क्रिटिक्स को बहुत ज़्यादा इम्प्रेस नहीं कर सकी हैं। ये बात देखने वाली होगी कि इस बार वह अपनी एक्टिंग से कोई जलवा बिखेर पाएंगी या नहीं। कहा जाता है कि jacqueline को मिली कई फिल्मों के पीछे salman khan का हाथ रहता है। इसके अलावा निर्देशक साजिद नाडियाडवाला के साथ भी jacqueline की काफ़ी अच्छी मित्रता है। अब देखना होगा कि क्या फिल्म में jacqueline कुछ धमाका कर पाती हैं। खैर, Kick में करण आनंद ने किरदार निभाया था और सूत्रों की माने तो करण फिल्म के दूसरे पार्ट में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। हालांकि निर्माताओं द्वारा कुछ भी स्थापित नहीं किया गया है। वहीं जब इस बारे में करण आनंद से पूछा गया तब उन्होंने भी इस बारे में कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है। फिल्म गुंडे से बॉलीवुड में अपने करियर की सफल शुरुआत करने वाले आनंद को हाल ही में लॉकडाउन पर आधारित फिल्म आईना में देखा गया था। कुछ समय पहले उन्होंने वेब फिल्म इट्स ओवर की शूटिंग खत्म कर ली है, जो बहुत जल्द रिलीज होने वाली है। वहीं सलमान की आने वाली फिल्मों की बात करें तो यह लिस्ट थोड़ी लंबी है, जिसमें टाइगर 3, राधे, कभी ईद कभी दिवाली, इंशाअल्लाह जैसी फिल्मों के नाम शुमार हैं।
वहीं दूसरी ओर jacqueline भी जल्द ही हमें अटैक और हाउसफुल फाइव में नजर आएंगी। देखना होगा कि क्या इस बार भी Kick 2 फिल्म पुराने रिकॉर्ड को कायम रख पाती है या ये भी सीक्वल्स के निराशाजनक होने के रीसेंट ट्रेंड में शामिल हो जाती है। आप हमें कमेंट्स में बताएं कि आपको इस फिल्म का कितना इंतज़ार है और अगर आपको हमारी ये video पसंद आई तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.